ओम शांति। आज 6 जून 2021 के मधुर महावाक्य और ये अव्यक्त मधुर महावाक्य अव्यक्त बाप दादा ने 14 जनवरी 1988 को सुनाए थे, जिसमें विशेष बाबा दो प्रकार के बच्चों को देख रहे हैं। पहले प्रकार के बच्चे हैं जो सदा आज्ञाकारी और दूसरे प्रकार के बच्चे जो सिर्फ आज्ञाकारी, सदा नहीं। जो सदा आज्ञाकारी है वह सदा स्मृति स्वरूप रहते हैं, अर्थात कि बाबा की हर आज्ञा के भी स्मृति स्वरूप होकर के चलते हैं। इसीलिए अमृत वेले से लेकर रात्रि तक हर आज्ञा का सहजता से पालन करते हैं और उस कारण परमात्मा की दुआओं को सहज जीवन में अनुभव करते हैं। बाबा की दुआओं का साथ होने कारण हर कर्म फलदायी होता है, अर्थात हर कर्म में संतुष्टता और सफलता सहज अनुभव करते हैं। साथ ही साथ बाबा कहे, सहज सफलता का अनुभव करने कारण उस कर्म में भी will power का अनुभव करते और सदा अतीन्द्रिय सुख का अनुभव कर्म करने के बाद होता है, क्योंकि वो कर्म संबंध में आकर के कर्म करते हैं, कर्म बंधन में आकर कर्म नहीं करते हैं। जबकि जो सदा स्मृति स्वरूप नहीं है आज्ञाओं के, वह सिर्फ आज्ञाकारी है। दूसरे प्रकार के बच्चे जो कभी-कभी आज्ञा प्रमाण चलते हैं और कभी-कभी कर्म करने के बाद स्मृति में आता है कि अरे ये कर्म तो बाबा की आज्ञा प्रमाण नहीं हुआ, और इसलिए मन संतुष्ट नहीं, उदासी का अनुभव करते हैं। कभी-कभी मन अंदर में खाता है कि ये कर्म ठीक नहीं हुआ, खुद भी संतुष्ट नहीं, दूसरे भी उनसे संतुष्ट नहीं, और इसलिए बाप दादा की दुआओं को सहजता से अनुभव नहीं करते हैं।
और न कभी अतीन्द्रिय सुख का अनुभव होता है। कर्म में संतुष्टता नहीं तो सफलता भी नहीं अनुभव करते हैं। तो उनके बाबा ने बहुत सूक्ष्म गति बताई है कि पिछला कर्मों का हिसाब किताब कैसे उनको परवश करते हैं, इसीलिए वो सदा आज्ञाकारी नहीं होकर के चलते हैं। बाबा ने कहा, बाबा की आज्ञा ही बाबा का कदम है और इसीलिए जो सदा आज्ञाकारी है वो बाप के कदम पर कदम रख करके चलने वाले बाप समान संपूर्ण सहज बन जाते हैं। तो सुनते हैं बाबा के अव्यक्त मधुर महावाक्य। आज की मुरली का शीर्षक ही है, उदासी आने का कारण छोटी मोटी अवज्ञा है। आज बेहद के बड़े ते बड़े बाप, ऊंचे ते ऊंच बनाने वाला बाप अपने चारों ओर के बच्चों में से विशेष आज्ञाकारी बच्चों को देख रहे हैं। आज्ञाकारी बच्चे तो सभी अपने को समझते हैं, लेकिन नंबरवार है। कोई सदा आज्ञाकारी और कोई आज्ञाकारी है, सदा नहीं है। आज्ञाकारी की लिस्ट में सभी बच्चे आ जाते हैं, लेकिन अंतर जरूर है। आज्ञा देने वाला बाप सभी बच्चों को एक समय पर एक ही आज्ञा देते हैं, अलग-अलग भिन्न-भिन्न आज्ञा भी नहीं देते हैं। फिर भी नंबरवार क्यों होते हैं? क्योंकि जो सदा हर संकल्प व हर कर्म करते बाप की आज्ञा का सहज स्मृति स्वरूप बनते हैं, वह स्वतः ही हर संकल्प, बोल और कर्म में आज्ञा प्रमाण चलते हैं। और जो स्मृति स्वरूप नहीं बनते हैं उनको बार-बार स्मृति लानी पड़ती है। कभी स्मृति के कारण आज्ञाकारी बन चलते और कभी चलने के बाद आज्ञा याद करते हैं, क्योंकि आज्ञा के स्मृति स्वरूप नहीं है। तो जो सदा आज्ञाकारी वह सदा स्मृति स्वरूप, और जो सिर्फ आज्ञाकारी वह कभी तो आज्ञाकारी बनकर चलते और कभी कर्म करने के बाद आज्ञा के स्मृति स्वरूप होते हैं। जो श्रेष्ठ कर्म का प्रत्यक्ष फल मिलता है वह प्रत्यक्ष फल की अनुभूति न होने के कारण कर्म के बाद याद आता है कि ये रिजल्ट क्यों हुई।
कर्म के बाद चेक करते तो समझते हैं जो जैसी बाप की आज्ञा है उस प्रमाण न चलने कारण जो प्रत्यक्ष फल अनुभव हो वह नहीं हुआ। इसको कहते हैं आज्ञा के स्मृति स्वरूप नहीं है, लेकिन कर्म के फल को देखकर स्मृति आई। तो नंबर वन है सहज स्वतः स्मृति स्वरूप आज्ञाकारी, और दूसरा नंबर है कभी स्मृति से कर्म करने वाले और कभी कर्म के बाद स्मृति में आने वाले। तीसरे नंबर की तो बात ही छोड़ दो, दो मालाएं हैं, पहली छोटी माला है, दूसरी बड़ी माला है, तीसरों की तो माला ही नहीं है, इसलिए दो की बात कर रहे हैं। आज्ञाकारी नंबर वन, अब उसकी विशेषता बाबा बताते हैं। सदा अमृत वेले से रात तक सारे दिन की दिनचर्या के हर कर्म में आज्ञा प्रमाण चलने के कारण हर कर्म में मेहनत नहीं अनुभव करते, लेकिन आज्ञाकारी बनने का विशेष फल बाप के आशीर्वाद की अनुभूति करते हैं, क्योंकि आज्ञाकारी बच्चे के ऊपर हर कदम में बाप दादा के दिल की दुआएं साथ है। इसलिए दिल की दुआओं के कारण हर कर्म फलदायी होता है, क्योंकि कर्म बीज है और बीज से जो प्राप्ति होती है वह फल है। तो नंबर वन आज्ञाकारी आत्मा का हर कर्म रूपी बीज शक्तिशाली होने के कारण हर कर्म का फल अर्थात संतुष्टता, सफलता प्राप्त होती है। हर कर्म का फल क्या मिलता है? संतुष्टता, सफलता प्राप्त होती है। संतुष्टता अपने आप से भी होती है और कर्म के रिजल्ट से भी होती है और अन्य आत्माओं के संबंध संपर्क से भी होती है। नंबर वन आज्ञाकारी आत्माओं के तीनों ही प्रकार की संतुष्टता स्वतः और सदा अनुभव होती है। कई बार कई बच्चे अपने कर्म से स्वयं संतुष्ट होते हैं कि मैंने बहुत अच्छा विधि पूर्वक कर्म किया, लेकिन कहाँ सफलता रूपी फल जितना स्वयं समझते हैं उतना दिखाई नहीं देता, और कहाँ फिर स्वयं भी संतुष्ट, फल में भी संतुष्ट, लेकिन संबंध संपर्क में संतुष्टता नहीं होती।
तो इसको नंबर वन आज्ञाकारी नहीं कहेंगे। नंबर वन आज्ञाकारी तीनों में संतुष्ट, स्वयं भी, कर्म के फल में भी, और जिन आत्माओं के संबंध संपर्क में आए उनसे भी। लेकिन जहां तीनों में कहीं न कहीं संतुष्टि नहीं अनुभव होती तो वह नंबर वन आज्ञाकारी नहीं कहेंगे। नंबर वन आज्ञाकारी तीनों ही बातों में संतुष्टता अनुभव करेगा। वर्तमान समय के प्रमाण कई श्रेष्ठ आज्ञाकारी बच्चों द्वारा कभी-कभी कोई-कोई आत्माएं अपने को असंतुष्ट भी अनुभव करती है। आप सोचेंगे ऐसा तो कोई नहीं जिससे सभी संतुष्ट हो, कोई ना कोई असंतुष्ट हो भी जाते हैं, लेकिन वह कई कारण होते हैं। उनका असंतुष्ट होने का उनका हिसाब है, वो सूक्ष्म हिसाब बाबा बताते हैं। अपने कारण को न जानने कारण मिसअंडरस्टैंडिंग, गलतफहमी कर देते हैं। माना नंबर वन आज्ञाकारी के साथ भी गलतफहमी में आ जाते, इसलिए संतुष्ट नहीं होते। या दूसरी बात, अपनी बुद्धि प्रमाण बड़ों से चाहना, इच्छा ज्यादा रखते हैं और वह इच्छा जब पूर्ण नहीं होती तो असंतुष्ट हो जाते हैं। ये दूसरा कारण बताया। तीसरी बात, कई आत्माओं के पिछले स्वभाव संस्कार और हिसाब किताब के कारण जो संतुष्ट होना चाहिए वह नहीं होते हैं। तो ये तीन कारण बताया। एक तो खुद की मिसअंडरस्टैंडिंग, दूसरा बड़ों से ज्यादा अपेक्षा रखते हैं, वो पूरी नहीं हुई इसलिए असंतुष्ट होते, या तो पिछला हिसाब किताब ऐसा है जिस कारण से असंतुष्ट हो जाते हैं। इस कारण नंबर वन आज्ञाकारी आत्मा का व श्रेष्ठ आत्माओं द्वारा संतुष्टता न मिलने का कारण होता नहीं है, लेकिन अपने कारणों से असंतुष्ट रह जाते हैं। इसलिए कहां-कहां दिखाई देता है कि हर एक से कोई असंतुष्ट है, लेकिन उसमें भी मेजॉरिटी 95% के करीब संतुष्ट होंगे। जो नंबर वन आज्ञाकारी है उनसे करीबन 95% संतुष्ट होंगे, 5% असंतुष्ट दिखाई देते हैं, वो अपने कारणों से है। तो नंबर वन आज्ञाकारी बच्चे मेजॉरिटी तीनों ही रूप से संतुष्ट अनुभव करेंगे।
और सदा आज्ञा प्रमाण श्रेष्ठ कर्म होने के कारण हर कर्म करने के बाद संतुष्ट होने के कारण कर्म बार बार बुद्धि को, मन को विचलित नहीं करेगा कि ठीक किया व नहीं किया। सेकंड नंबर वाले को कर्म करने के बाद कई बार मन में संकल्प चलता है कि पता नहीं ठीक किया व नहीं किया, जिसको आप लोग अपनी भाषा में कहते हो मन खाता है कि ठीक नहीं किया। नंबर वन आज्ञाकारी आत्मा का कभी मन नहीं खाता। आज्ञा प्रमाण चलने के कारण सदा हल्के रहते हैं, क्योंकि कर्म के बंधन का बोझ नहीं। पहले भी सुनाया था कि एक है कर्म के संबंध में आना, दूसरा है कर्म के बंधन वश कर्म करना। तो नंबर वन आत्मा कर्म के संबंध में आने वाली है, इसलिए सदा हल्की है। नंबर वन आत्मा हर कर्म में बाप दादा द्वारा विशेष आशीर्वाद की प्राप्ति के कारण हर कर्म करते आशीर्वाद के फल स्वरूप सदा ही आंतरिक विल पावर अनुभव करेगी, सदा अतीन्द्रिय सुख का अनुभव करेगी, सदा अपने को भरपूर अर्थात संपन्न अनुभव करेगी। कभी-कभी कई बच्चे बाप के आगे अपने दिल का हालचाल सुनाते क्या कहते हैं, ना मालूम क्यों आज अपने को खाली खाली समझते हैं, कोई बात भी नहीं हुई है, लेकिन संपन्नता व सुख की अनुभूति नहीं हो रही है। कई बार उस समय कोई उल्टा कार्य, कोई छोटी मोटी भूल नहीं होती है। अब बाबा बहुत सूक्ष्म बात यह स्पष्ट करते हैं कि भले इस समय कोई अवज्ञा भी नहीं हुई, कोई उल्टा कार्य भी नहीं हुआ, कोई भूल भी नहीं, लेकिन चलते चलते अनजान व अलबेलेपन में समय प्रति समय आज्ञा के प्रमाण काम नहीं करते हैं। पहले समय की अवज्ञा का बोझ, पहले समय की अवज्ञा का बोझ किसी समय अपने तरफ खींचता है। जैसे पिछले जन्मों के कड़े संस्कार स्वभाव कभी-कभी न चाहते भी अपने तरफ खींच लेते हैं, ऐसे समय प्रति समय की हुई अवज्ञाओं का बोझ कभी-कभी अपने तरफ खींच लेता है। वह है पिछला हिसाब किताब, यह है वर्तमान जीवन का हिसाब।
कभी न कभी अवज्ञा की तो वो भी एक प्रकार का हिसाब है, लेकिन ये वर्तमान जीवन का हिसाब। क्योंकि कोई भी हिसाब, चाहे इस जन्म का चाहे पिछले जन्म का, लगन की अग्नि स्वरूप स्थिति के बिना भस्म नहीं होता। सदा अग्नि स्वरूप स्थिति अर्थात शक्तिशाली याद की स्थिति, बीज रूप लाइट हाउस माइट हाउस स्थिति सदा न होने के कारण हिसाब किताब को भस्म नहीं कर सकते हैं। इसलिए रहा हुआ हिसाब अपने तरफ खींचता है। तो जब पावरफुल बीज स्वरूप स्थिति होती है, शक्तिशाली याद की स्थिति अग्नि स्वरूप की होती है, तो, तो ही वो पिछला हिसाब किताब को भस्म कर सकते हैं, नहीं तो वो हिसाब किताब अपने तरफ खींचता है। उस समय कोई गलती नहीं करते हो कि पता नहीं क्या हुआ, कभी मन नहीं लगेगा याद में, सेवा में, वह कभी उदासी की लहर होगी। एक होता है ज्ञान द्वारा शांति का अनुभव, दूसरा होता है बिना खुशी बिना आनंद के सन्नाटे की शांति, वह बिना रस के शांति होती है। सिर्फ दिल करेगा कहाँ अकेले में चले जाए, बैठ जाए। ये सब निशानियां हैं कोई ना कोई अवज्ञा की। कर्म का बोझ खींचता है। अवज्ञा एक होती है पाप कर्म करना, अवज्ञा एक होती है पाप कर्म करना, वह कोई बड़ी भूल करना, और दूसरी अवज्ञा होती है छोटी छोटी अवज्ञाएं भी होती है। जैसे बाप की आज्ञा है अमृत वेले विधि पूर्वक शक्तिशाली याद में रहो, तो अमृत वेले अगर इस आज्ञा प्रमाण नहीं चलते तो उसको क्या कहेंगे, आज्ञाकारी या अवज्ञा? हर कर्म कर्म योगी बन करके करो, निमित्त भाव से करो, निर्माण बन के करो, यह आज्ञाएं हैं। ऐसे तो बहुत बड़ी लिस्ट है, लेकिन दृष्टांत की रीति से सुना रहे हैं। दृष्टि वृत्ति सबके लिए आज्ञा है। इन सब आज्ञाओं में से कोई भी आज्ञा विधि पूर्वक पालन नहीं करते, तो इसको कहते हैं छोटी मोटी अवज्ञाएं। यह खाता अगर जमा होता रहता है तो जरूर अपने तरफ खींचेगा ना।
इसलिए कहते हैं कि जितना होना चाहिए उतना नहीं होता। जब पूछते हैं ठीक चल रहे हो तो सब कहेंगे हाँ, और जब कहते हैं कि जितना होना चाहिए उतना है तो फिर सोचते हैं। इतने इशारे मिलते, नॉलेजफुल होते, फिर भी जितना होना चाहिए उतना नहीं होता। कारण पिछला व वर्तमान बोझ डबल लाइट बनने नहीं देता है। कभी डबल लाइट बन जाते, कभी बोझ नीचे ले आता। सदा अतीन्द्रिय सुख व खुशी संपन्न शांति स्थिति अनुभव नहीं करते हैं। सदा अतीन्द्रिय सुख व खुशी संपन्न शांत स्थिति अनुभव नहीं करते हैं। बाप दादा के आज्ञाकारी बनने की विशेष आशीर्वाद की लिफ्ट के प्राप्ति की अनुभूति नहीं होती है। इसलिए किस समय सहज होता, किस समय मेहनत लगती है। नंबर वन आज्ञाकारी की विशेषताएं स्पष्ट सुने। बाबा कहे नंबर वन आज्ञाकारी की विशेषताएं स्पष्ट सुनी। बाकी नंबर टू कौन हुआ जिसमें इन विशेषताओं की कमी है, वह नंबर टू और दूसरे नंबर माला के हो गए। तो पहली माला में आना है ना, मुश्किल कुछ भी नहीं है। हर कदम की आज्ञा स्पष्ट है, उसी प्रमाण चलना सहज हुआ या मुश्किल हुआ? आज्ञा ही बाप के कदम है। हम्म, कहते हैं ना बाप के कदम पर कदम रखना, तो बाबा कहे आज्ञा ही बाप के कदम है। तो कदम पर कदम रखना तो सहज हुआ ना। वैसे भी सभी सच्ची सीताएं हो, सजनिया हो, तो सजनिया कदम पर कदम रखती है ना, ये विधि है ना, तो मुश्किल क्या हुआ। बच्चे के नाते से भी देखो, बच्चे अर्थात जो बाप के फुटस्टेप्स पद चिन्हों पर चले, जैसे बाप ने कहा ऐसा किया, बाप का कहना और बच्चों का करना, इसको कहते हैं नंबर वन आज्ञाकारी। तो चेक करो और चेंज करो। अच्छा, चारों ओर के सर्व आज्ञाकारी श्रेष्ठ आत्माओं को सदा बाप द्वारा प्राप्त हुई आशीर्वाद की अनुभूति करने वाले विशेष आत्माओं को सदा हर कर्म में संतुष्टता, सफलता अनुभव करने वाली महान आत्माओं को सदा कदम पर कदम रखने वाले आज्ञाकारी बच्चों को बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते। हम सब रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते नमस्ते, शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। पार्टियों से अव्यक्त बाप दादा की मधुर मुलाकात है। सदा अपने को रूहानी यात्री समझते हो? यात्रा करते क्या याद रहेगा? जहां जाना है वही याद रहेगा ना। अगर और कोई बात याद आती है तो उसको भुलाते हैं। अगर कोई देवी की यात्रा पर जाएंगे, जैसे वैष्णो देवी आदि की यात्रा पर जाते हैं, तो जय माता जी जय माता जी कहते जाएंगे ना। अगर कोई और याद आएगी तो अच्छा नहीं समझते हैं। एक दो को भी याद दिलाएंगे, जय माता दी, याद करो। घर को व बच्चे को याद नहीं करो, माता को याद करो। तो रूहानी यात्री को सदा क्या याद रहता है? अपना घर परमधाम याद रहता है ना, वहां ही जाना है। तो अपना घर और अपना राज्य स्वर्ग दोनों याद रहता है या और बातें भी याद रहती है? पुरानी दुनिया तो याद नहीं आती है ना। ऐसे नहीं यहाँ रहते हैं तो याद आ जाती है। रहते हुए भी न्यारे रहना, क्योंकि जितना न्यारे रहेंगे उतना ही प्यार से बाप को याद कर सकेंगे। तो चेक करो, पुरानी दुनिया में रहते पुरानी दुनिया में फंस तो नहीं जाते हैं। कमल पुष्प कीचड़ में रहता है लेकिन कीचड़ से न्यारा रहता है। तो सेवा के लिए रहना पड़ता है, मोह के कारण नहीं। तो माताओं को मोह तो नहीं है। अगर थोड़ा दोतरे पोतरे को कुछ हो जाए फिर मोह होगा? अगर वह थोड़ा रोए तो आपका मन भी थोड़ा रोएगा, क्योंकि जहां मोह होता है तो दूसरे का दुख भी अपना दुख लगता है। ऐसे नहीं उसको बुखार हो तो आपको भी मन का बुखार हो जाए। मोह खींचता है ना, पेपर तो आते हैं ना, कभी पोतरा बीमार होगा, कभी दोतरा, कभी धन की समस्या आएगी, कभी अपनी बीमारी की समस्या आएगी, ये तो होगा ही। लेकिन सदा न्यारे रहे, मोह में न आए, ऐसे निर्मोही हो।
माताओं को होता है संबंध से मोह और पांडवों को होता है पैसे से मोह। माताओं का होता है संबंध से मोह और पांडवों को होता है पैसे से मोह। पैसा कमाने में याद भी भूल जाएगी। शरीर निर्वाह करने के लिए निमित्त काम करना दूसरी बात है, लेकिन ऐसा लगे रहना जो न पढ़ाई याद आए न याद का अभ्यास हो, उसको कहेंगे मोह। तो मोह तो नहीं है ना। जितना नष्ट मोहा होंगे उतना ही स्मृति स्वरूप होंगे। फिर बाबा की मुलाकात कुमारों से है, तो बाबा कहे कमाल करने वाले कुमार हो ना, क्या कमाल दिखाएंगे? सदा बाप को प्रत्यक्ष करने का उमंग तो रहता ही है, लेकिन उसकी विधि क्या है? आजकल तो यूथ के तरफ सबकी नजर है। रूहानी यूथ अपने मनसा शक्ति से, बोल से, चलन से ऐसे शांति की शक्ति अनुभव कराए जो वह समझे कि ये शांति की शक्ति से क्रांति करने वाले हैं। जैसे जिस्मानी यूथ की चलन और चेहरे से जोश दिखाई देता है ना, देखकर ही पता चलता है कि ये यूथ है। ऐसे आपके चेहरे और चलन से शांति की अनुभूति हो, इसको कहते हैं कमाल करना। हर एक की वृत्ति से वाइब्रेशन आए, जैसे उन्हों के चलन से, चेहरे से वाइब्रेशन आता है कि यह हिंसक वृत्ति वाले हैं, ऐसे आपके वाइब्रेशन से शांति की किरणें अनुभव, ऐसी कमाल करके दिखाओ। कोई भी क्रांति का कार्य करता है तो सबका अटेंशन जाता है ना, ऐसे आप लोगों के ऊपर सबका अटेंशन जाए। ऐसी विशाल सेवा करो, क्योंकि ज्ञान सुनाने से अच्छा तो लगता है, लेकिन परिवर्तन अनुभव को देखकर अनुभवी बनते हैं। हाँ, परिवर्तन अनुभव को देखकर अनुभवी बनते हैं। ऐसी कोई न्यारी बात करके दिखाओ। वाणी से तो माताएं भी सेवा करती है, निमित्त बहनें भी सेवा करती है, लेकिन आप नवीनता करके दिखाओ जो गवर्नमेंट का भी अटेंशन जाए।
जैसे सूर्य उदय होता है तो स्वतः ही अटेंशन जाता है ना, रोशनी आ रही है, ऐसे आपके तरफ अटेंशन जाए। समझा? अच्छा, आज का बाबा का मधुर वरदान है, थकी व तड़पती हुई आत्माओं को सिद्धि देने वाले खुदाई खिदमतगार भव। थकी व तड़पती हुई आत्माओं को सिद्धि देने वाले खुदाई खिदमतगार भव। आत्माओं की बहुत समय से इच्छा व आशा है निर्वाण व मुक्ति धाम में जाने की। इसके लिए ही अनेक जन्मों से अनेक प्रकार की साधना करते करते थक चुकी है। अभी हर एक सिद्धि चाहते हैं, न कि साधना। कोई पुरुषार्थ नहीं चाहता, सिद्धि चाहते हैं। सिद्धि अर्थात सदगति। तो ऐसी तड़पती हुई थकी हुई प्यासी आत्माओं की प्यास बुझाने के लिए आप श्रेष्ठ आत्माएं अपने साइलेंस की शक्ति व सर्व शक्तियों से एक सेकंड में सिद्धि दो, तब कहेंगे खुदाई खिदमतगार है। आज का स्लोगन है, कमजोर संस्कार ही माया के आने का चोर गेट है। अब यह गेट बंद करो। समझा? कमजोर संस्कार ही माया के आने का चोर गेट है। अब यह गेट बंद करो। अच्छा, ओम शांति।